है यह यह अग ऐज बनाने के लिए यह मैंने तीन कलर के पुरानी चुन्नी ले लिए है चुन्नी की मैंने एक सेंटिमेटर चोड़ी पट्टी काट लिए है इस तरहें कैसे ये देखे मेरे पास पुरानी चुन्नी थी, आपके पास अगर पुरानी शाडी है मैंकरम, उन से भी आप इसे बना सकते हैं, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं, बनाने के लिए देखिएगा हम यहापर 10 फंदे डालेंगे, रेड गलर से, इस तरह से देखिएगा, एक चार, पाच, छे, साथ, आठ, नो, दस, दस पंदे डाले हमने red कलर से और अब दस पंदे हम डालेंगे yellow कलर से तो yellow कलर से पंदे डालने के लिए भी हमें एक note बनाएंगे यहां पर इस तरह से एक note बनाया ऐसे ऐसे एक नोट बनाया और फंदे डाल लेंगे देखिएगा दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नो दस दस फंदे डाले हमने इस तरह ऐसे देखिएगा देखिएगा दस फंदे डालने के बाद हम इस सलाई को बनाएंगे उल्टा उल्टा बनाकर कम्प्लेट करेंगे इस तरह से जब हम इस तरह से पंदे डालते हैं तो थोड़ा सा आराम से बुनते हैं ऐसे तो चलिए ये रो उतार लेते हूं उसके बाद दिखाऊंगे ये देखिए सोरिये हम फस्ट रो से ही डिजैन को सुरू करेंगे तो डिजैन सुरू करने के लिए हम यहाँ पर देखिएगा ये ब्लू कलर लगा लेंगे यलो कलर से हमने फंदे डाल लिए और अब हम यहाँ पर ब्लू कलर लगा लेंगे तो ब्लू कलर लगाने के लिए हम इसको इस तरह से दबाएंगे और एक फंदा बढ़ा लेंगे तो सलाई के निचे से इस तरह से पटी को लपेटेंगे ऐसे और यहां से ऐसे निकाल लेंगे ऐसे तो यह हमने एक फंदा यां पर बढ़ा लिया इस तरह से पंदा बढ़ाएं तो इस शुरू से ही हमने डिजाइन शुरू कर दिया है और टी साइड से हम दूसरा कलर लगाते हैं तो देखीगा यहां पर हम दस पंदे जो हमारे थे एक फंद आमने बढ़ा लिया और दस पंदे यलो कलर वाले हम बलू कलर से बना लेंगे इस तरह से ऐसे ठीक है आप हान देखेगा उस्थरा एस तरह से लिए इस रेड कलर को और इस बलूद पटी को आगे की तरफ ले लेंगे ऐसे आगे की तरफ wait दस पंदे जो हमारे रेड कलर के हैं इस प्ति को देखेगा है हैं इस तरह से साथ में दबालेंगे यहां पर हम आठ फंदे रैड गलर से बनाएंगे दो फंदे छोड़ेंगे दो चार पाँच चे साथ आठ आठ फंदे बनाएं और वापिस ही से पिछे की साइड पलट जाएंगे अब जो फंदे जिस कलर से हैं उसी कलर से बनाएंगे तो देखिएगा पंदे को उतारेंगे रैड वाले फंदे रैड कलर से बनाएंगे और बलू वाले फंदे बलू कलर से बनाएंगे तो यहां पर देखिएगा इस तरह से बनाएंगे हम और इस red पटी को पीछे ले लेंगे और blue पटी को आगे लेंगे थोड़ा सा tight करते हुए ताकि हमारा बीच में gap ना आए तो उसके लिए देखिएगा यहाँ पर इस पटी को पीछे लिया और blue पटी आगे की तरफ ले आए और यहाँ पर ऐसे कि इस तरह से देखिए और यह हमने बना लिए अब देखिएगा यहाँ पर हम यह लो कलर लगा लेंगे तो यह लो कलर लगाने के लिए देखिएगा इस blue कलर को आगे लेंगे इस तरह से और यहाँ पर ऐसे फंदा बढ़ा लेंगे सलाई के नीचे से पटी को गुमाएंगे और इस तरह से फंदा बढ़ा लेंगे और इस पटी को साथ में बना लेंगे इस तरह से देखिएगा आगे ले लेंगे इस पटी को एक बार हम बना लेंगे दुबारा इसको इस तरह से आगे की तरफ लेते वे जाएंगे तक कि हमारा उल्टी साइड भी सफाई के साथ बन के आए तो ये देखेगा इस तरह से ये हमने दो फंदे हमारे बढ़ चुके हैं दो चार चे साथ आठ नो और ये दस तो ये येल्लो कलम के हमारे यहां पर बारा फंदे होगे दो फंदे एक फंदा पिछली सलाई में बढ़ाया था और एक फंदा आपकी बार बढ़ाया अब देखेए येल्लो पटी आगे की तरफ ले लेंगे और रेड पटी को निच्चे से उपर की तरफ क्रोज करवाते हुए इस तरह से बना लेंगे यहां पर देखेएगा और दो फंदे पिछे की साइड फिर से छोड़ देंगे तो यह दो फंदे पिछली स्लाई में छोड़े दो फंदे अब की बार छोड़ेंगे और वापसे से प्लट जाएंगे इस तरह से देखिएगा इस पंदे को उतार लेंगे ऐसे और जो फंदे जिस कलर से हैं उसी कलर से बना लेंगे इस तरह से देखेगा अब इस रेड़ पट्टी को पीछे करेंगे और यलो पट्टी आगे की तरफ लेके आएंगे क्रोस करवाते हिए वरना हमारा यहां पर बीच में ओल आ जाएगा तो इस तरह से इस पट्टी को टाइट करते वे जाएंगे और यह जो यलो फंदे हैं इनको यलो कलर से बना लेंगे ऐसे अब देखिए फिर से हम बलू कलर लगाएंगे तो इस यलो को आगे की तरफ ले लेंगे और बलू कलर को इस तरह से फंदा बढ़ाएंगे तो इस लाइके निचे से इस तरह फंदा गुमाएंगे और एक फंदा बढ़ा लिया तो तीन फंदे हमारे याँ पर बढ़ गए हैं तो अब हमारे ये बलू कलर के दो चार पाँच छे साथ आठ नो दस ग्यारा और इस तरह से इस पट्टी को अंदर की साइड लपेट लेंगे ऐसे बारा और एक तेरा तेरा फंदे हमारे बलू कलर के बन गए और इस पट्टी को इस तरह से क्रोस करवाएंगे ऐसे थोड़ा सा इस पट्टी को टाइट कर लेंगे बलू को भी और दो फंदे पिछे की साइड फिर से छोड़ देंगे पिछे की साइड दो दो फंदे छोड़ते वे जाना है दो जार वी देखिएगा दो फंदे छोड़ेंगे और वापिस यह से पलट जाएंगे और सेदे इस लाइँ में जो फंदा जिस कलर से है उसी कलर से बनाते वे इस लाइँ को कंप्लेट कर लेती हुं और यह पर देखिएगा आगे की साइड हम पांच पंदे बढ़ाएंगे तीन फंदे हमारे बढ़ चुके हैं दो फंदे में और बढ़ाऊंगी और पिछे की साइड दो दो करते हुए ये 10 फंदे छोड देंगे दो फंदे बढ़ाएंगे तो ये 4 फंदे भी हमारे छूट जाएंगे तो चलिए मैं छोड लेती हूँ और बना लेती हूँ फिर आगे आपको दिखाऊंगे ये देखिएगा दो दो करते हुए मैंने यहाँ पर 2 4 6 8 10 ये फंदे छोड दिये 10 फंदे हमने छोड दिये और 5 फंदे हमने बढ़ा लिये हैं देखिएगा आप इसे बड़ा बनाना चाहते हैं, तो आप जैसे मैंने ये 10-10 फंदे लिए हैं यहां पर, इस तरह से आप यहां पर 20-20 फंदे भी ले सकते हैं, दो के जोड़े में आप फंदे डालें, जितना भी मर्जी बड़ा बनाना चाहें, बना लें, यह मैंने यहां पर 10-10 डालें आप 20-20 डाल ले, अगर आप 20 फंदे डालेंगे यहाँ पर, 20 यहाँ पर और 20 यहाँ पर, तो आगे आप, जैसे मैंने यहाँ पर 5 फंदे बढ़ा हैं, तो यहाँ पर आप 10 फंदे बढ़ा लिजिएगा, तो इसी तरह से यह बनता चला जाएगा, जितना बढ़ा बनाना चाह बना ले आप देखिएगा हमें क्या करना है आप हम यहां पर फंदे घटाएंगे जिस तरह से हमने फंदे बढ़ाए थे उसी तरह से आप हम यहां पर फंदे घटाएंगे तो दो फंदे का एक फंदा बनाएंगे और यहां पर बाकी फंदे यलो कलर से बना लेंगे इस तरह स पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, और दो फंदे छोड़ देंगे पिछे के, दस छोड़े थे, दो अब की बार छोड़ देंगे, और से दी साइड, जो फंदे जिस कलर से हैं, उसी कलर से बना लेंगे, इस तरह से देखिएगा, इस पंदे को तो हम उतारेंगे, और इस पट्टे को देखिएगा, अंदर की साइड इस तरह से लपेट लेंगे, ऐसे, ऐसे लपेटेंगे, आसी आसी इस तरह से अब हम देखे फिर से एक फंदा घटाएंगे कुरिया पर बलू कलर लगा लेंगे ऐसे दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो और दो फंदे छोड़ देंगे यलो कलर वाले वापिस नहीं से पलट जाएंगे और इस फंदे को ऐसे उतारेंगे और बाकी फंदे बलू कलर से बना लेंगे देखेगा कलर कॉंबिनेशन आपको जो भी कलर अच्छे लगते हैं आप उन कलर से बना लेजिएगा तो यहाँ पर देखिएगा ऐसे बनाया हमने और यहाँ पर देखिएगा दो फंदे का एक फंदा बनाएंगे और यह इस पट्टे को आगे ले लेंगे और यलो कलर से बनाएंगे दो फंदे का एक फंदा बनाया हमने और इस पट्टे को देखिएगा यहाँ से थोड़ा सा लू छोड़ते जाएगा ताकि यहाँ पर यह फोल्ड नहों तो दो तेन चार पांच छे दो फंदे बलू वाले छोड़ देंगे और वापिस यह से पलट जाएंगे और सी दिस लाई में जो फंदे जिस कलर से है उसी कलर से बनाकर कंप्लेट करेंगे यह देखिएगा अब हम फिर से यह पर एक फंदा घटाएंगे तो इस यहलो पटी को आगे की तरफ लेते जाएंगे तो यह आपकी फंदे पिखर छोड़ देगी अगर पिष्चे की साइड ले लेंगे तो देखेगा सीध इस इसाइड दिखाई न देगी इस तरह से जो दिख रही है तो यहाँ पर दो फंदे का एक फंदा बनानेंगे ऐसे और इसको टाइट कर लेंगे यह लोग को और इस पट्टी को थोड़ा से लूच छोड़ेंगे इस तरह से ठीक है और देखेगा इस दो फंदे छोड़ देंगे और वापी सही से पलट जाएंगे इस पंदे को उतारेंगे और बलु वाले पंदे बलु कलर से बना लेंगे यह देखिएगा फिर से हम दो का एक बनाएंगे इस पट्टी को ऐसे ले लेंगे और दो फंदे का एक फंदा बना लेंगे ऐसे देखिएगा दो च्यार चे आठ दस बारा चोड़ा सोला अठारा और यह हमारे बीस अब देखिएगा हमें यह पूरी सलाई यलो कलर से बनानी है सब इफंदे जो भी फंदे हैं हमारे इन सब इफंदो को हम यलो कलर से बना लेंगे लास्ट तक यहां तक बनाएंगे जहां तक हमने दस बंदे डाले थे यलो कलर के और बाकी जो दस बंदे हमने रेड कलर से डाले थे उन फंदो को हम रेड कलर से ही बनाएंगे तो देखिएगा रेड इस पटी को यलो वाली को आगे ले लेंगे और इस तरह से रेड कलर से यह जो दस ब आपन्दे हैं ने रेड़ कलर के बनाए थे इन फंदों को रेड कलर से बना लेंगे इस तरह से लास्ट तक सारे फंदे बना लेंगे ऐसे है हूं है नहीं उतार लेंगे और यह बाकी के दसपंदे जो रैड है उनफंदों को रैड कलर से बनाएंगे और जो येलो कलर के हैं उनफंदों को येलो कलर से बनाएंगे ऐसे देखेगा रेड पटी को पीछे लेंगे और यलो पटी आगे की तरफ लेके आएंगे नीचे से उपर की तरफ क्रोज करवाते हुए वरना हमारा जो यहाँ पर बीच में मैट में छोला जो है खोल बन के आएगा तो इस तरह से इस पटी को टाइट कर देंगे और यलो वाले फंदे यलो कलर से बनाएंगे इस तरह से देखिएगा बहुत ही इजी है बहुत ही आसानी से आप इसे बना लेंगे बिगनर भी इसे आसानी से बना सकते हैं बहुत ही इजी बनने वाला यह डूरमेट है फ्रेंट्स आगर आपको मेरी वीडियो बताने का तरीक नग्जा लगता है मेरी वीडियो अचे लगती है तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए शाथ में जो बेल आईकोन है उसे प्रेस कीजिए ताकि मेरी आने वाली सभी विडियो की नोटिफकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच के कमेंट बोक्स में लिखके जरूर बताएगा कि आपको प्यारा सा डोर मैटे कैसा लगा तो देखिए ये इस तरह से हमारी एक कली बन कर कमपलेट होई तो अब हम अगली कली बनाने के लिए देखिएगा इस तरह से ये एक कली हमारी बन चुकी है तो अब हम दूसरी कली बनाएंगे उसके लिए देखिएगा फिर से हम फंदे बढ़ाएंगे ये बलू कलर लगाएंगे और एक फंदा बढ़ा लेंगे इस तरह से फिर से वही रिपीट करते वे जाना है जिस तरह से हमने फंदे बढ़ाए थे और इस पट्टी को देखेगा साथ में इस तरह से ले लेंगे मैं एक बार आपको फिर से बता देती हूँ ऐसे तो देखेगा एक फंद आमने बढ़ा लिया दो, चार, पाच, छे, साथ, आठ, नो, दस दस फंदे हुए और यह जो दस फंदे रेड कलर के है इनमें से आठ फंदे बनाएंगे दो फंदे छोड़ देंगे तो दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आठ आठ फंदे बनाएंगे दो फंदे पिछेक साइड छोड़ देंगे और वाफिस से पलट जाएंगे और शेद इस लाई में जो फंदे जिस कलर से हैं उसी कलर से बनाते हुए कंपलीट करेंगे देखेगा, यह पर इस पटी को साथ में इस तरह से दबा लेंगे इस इस बनाना नहीं है, ऐसे ही उतारेंगे उतारा, और इस पटी को अंदर की साइड ऐसे फोल्ड कर लेंगे इस तरह से बना लेंगे यह कि देखिए का जो ये लोके हैं यह दागे निकलते ही हैं चुनिन IGHT मैं से तो इसको हम बनाने के बाद में निकाल देंगे इस तरह से तो देखिएело के बनाए रेड कलर सी अब हम रेड कलर को पीछे करेंगे और बलू कलर आगे की तरफ लेके आएंगे ऐसे ठीक है और इस तरह ऐसे देखिएगा जो बलू वाले फद्धे हैं उनको बलू कलर से बना लेंगे एसे बनाने के ठीक है तो देखिएगा इस तरह से यह हमारी दूसरी के लिए भी स्टार्ट हो गई है इस तरह से देखिएगा ऐसे तो चलिएगा मैं इससे थोड़ा सा बनाने के बाद आपको दिखाऊंगी देखिएगा पूरी वीडियो नहीं पूरा दोर्मेंट बनाने की वीडियो काफ़ी लंबी हो जाते हैं इसलिए एक हीखली में पूरा दोर्मेंट से बनाया है। करसा और हुआ जिस तरह से मैं इस कली को बनाया है उसे तरह से आप इस पूरे डॉल मैट को सकते हैं और देखेगा गांव आप अगर आप इस्से बड़ा बनाना चाहते हैं तो जो यह मैंने यह पर 5-5 पंदे बढ़ाए हैं इसी crap आप 10-10 पंदे बडालीजिएगा इसी तरह से बनाना है बनाने में कोई भी चेंज नहीं करना है आप 10 की जगह 20-20 पंदे करेंगे तो आगे 10 पंदे बडालेंगे और इसी तरह से पूरा डोर मैट बनके आएगा जैसे मैंने इसकली को बनाया है लेकिन थोड़ा सा बनाने के बाद मैं आपको दिखाऊंगी कि ये बनने के बाद कैसा लगेगा